नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Samsung Galaxy A03s है, A03 core है या कोई और मॉडल है, तो यहाँ पे आप कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर को कैसे ब्लॉक कर सकते हैं या फिर अनब्लॉक कर सकते हैं। तो फुल सेटिंग यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ। तो कॉल ब्लॉक अनब्लॉक करने के लिए जब आप यहाँ पे डायलर पे जाते हैं तो मान लीजिए यहाँ पे कोई नंबर है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे, आई बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे मोर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ब्लॉक कॉन्टैक्ट का ऑप्शन आ जाता है, तो ब्लॉक कॉन्टैक्ट आप कर लेंगे और ओके कर देंगे ब्लॉक पे, ठीक है। तो ये कॉन्टैक्ट आपका ब्लॉक हो गया है और यहाँ पे आपको ब्लू कलर का बैरियर देखने को मिलेगा। एक तो तरीका ये हो गया कि आप यहीं से इसको ब्लॉक कर सकते हैं, और अनब्लॉक करने के लिए आपको फिर से ये ओपन करना पड़ेगा और यहाँ पे क्लिक करके अनब्लॉक कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर लेंगे तो ये अनब्लॉक हो जाएगा। ये ब्लू कलर का बैरियर हट गया है। अब इस पर्सन की कॉल आनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। और दूसरा तरीका ये होता है कि मान लीजिए आपने किसी पर्सन को ब्लॉक कर रखा, तो ब्लैक लिस्ट की सेटिंग कैसे खोलनी है, ना तो वो आपके कॉन्टैक्ट में है अभी, ना रिसेंट में, ना कीपैड पे। तो अब ब्लैक लिस्ट की सेटिंग खोलने के लिए जब आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। सेटिंग पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे ब्लॉक्ड नंबर का जो ऑप्शन है सबसे ऊपर, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं ये रहा कॉन्टैक्ट नंबर जो ब्लॉक हो रखा है, माइनस पे आपको क्लिक कर देना है तो ये नंबर आप आपका रिमूव हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर लीजिएगा। बाकी ब्लैक लिस्ट की सेटिंग यहाँ पे ब्लॉक नंबर की आप यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे प्राइवेट नंबर या अननोन नंबर से कॉल आता है तो उसको आप अनब्लॉक यहाँ पे ब्लॉक कर सकते हैं ताकि आपका फ़ोन हरासमेंट वगैरह से बचा रहे। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।